दोस्तों देख सकते हैं एक हाथ में है मेरा एक्सपायर एटीएम कार्ड और एक हाथ में देख सकते हैं मेरे पास है नया एटीएम कार्ड। जी हाँ दोस्तों, मेरा एटीएम कार्ड नया आ चुका है, जो कि मेरा पुराना एक एटीएम कार्ड एक्सपायर हुआ था। तो आज की इस वीडियो में पूरी तरीके से गाइड करूंगा कि अगर आपका भी एटीएम कार्ड एक्सपायर हो चुका है या फिर एक्सपायर होने वाला है तो आपको क्या करना चाहिए, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो और आपका बड़े ही आसानी से आपका काम चल जाए। तो पूरा डिटेल जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं अपनी कहानी कि मेरे साथ यहाँ पे क्या हुआ। यहाँ पे देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया में मेरा अकाउंट है और ऐसा नहीं है किसी भी बैंक में आपका अकाउंट है, सेम ही प्रोसेस है। देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे देख सकते हैं नौ तारीख नौवा महीना 2023 को यहाँ पे एक्सपायर होने वाला था, बट मेरा एटीएम कार्ड एक्सपायर होने से पहले ही मेरे एड्रेस पे डिलीवर हो चुका है। तो ये सीन तो मेरे साथ हुआ। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपके साथ क्या हो सकता है। जैसे मान लीजिए पहला सिचुएशन होता है, क्योंकि मेरे पास एक और एटीएम कार्ड था, उसका एटीएम यहाँ पे एक्सपायर हो चुका था, फिर भी मेरे घर पे कोई भी एटीएम नहीं आया था। तो जैसे आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर होने वाला है या फिर एक्सपायर हो चुका है तो क्या करना चाहिए, चलिए अब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका अकाउंट रेगुलर अपडेटेड है, यानी मतलब डेली आप इसे यूज करते हैं, यानी जैसे कि एक अकाउंट होता है कि आप उसे मतलब अपडेटेड होता है, हमेशा आप उसे लेन देन करते हैं, ट्रांजैक्शन करते हैं, पैसे डालते हैं, पैसे निकालते हैं, तो वो अकाउंट का अगर एटीएम कार्ड आपका एक्सपायर होता है तो आपको फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं होती बैंक में। अगर आप बैंक में फॉर्म भरेंगे तो आपका दो दो एटीएम कार्ड आ जाएगा, जैसा कि मेरे साथ हुआ था। ये तो मेरे पास एक ही आया था, लेकिन दूसरा अकाउंट है मेरा एसबीआई का, उसमें मेरे साथ सेम यही हुआ था। मेरा atm expire हुए दो दिन हुआ नहीं कि मैं यहाँ पे बैंक चला गया और बैंक में मैंने एक नया एटीएम कार्ड का फॉर्म भर दिया। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास दो दो एटीएम कार्ड आ गए। ऐसा क्यों? क्योंकि मेरा अकाउंट अपडेटेड था, हमेशा उस पर ट्रांजैक्शन करता था। और यहाँ पे ज, ज, जैसे जैसे मान लीजिए अगर आप रेगुलर बेसिस पे ट्रांजैक्शन करते हैं तो बैंक यहाँ पे आपका atm expire होने से पहले ही भेज देता है, बट किसी किसी केस में यहाँ पे पाँच से दस दिन का डिले भी देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर होने वाला है या फिर एक्सपायर हो चुका है तो आपको कम से कम दस दिन वेट करना चाहिए। तो अगर आपका भी एटीएम कार्ड एक्सपायर हो चुका है या फिर होने वाला है तो आपको पंद्रह से बीस दिन वेट कीजिए। मैक्सिमम केसेस में एक वीक में ही आपका एटीएम कार्ड आपके घर पे आ जाएगा, यानी एक्सपायर होने के बाद या फिर कभी-कभी एक्सपायर होने के पहले भी आ जाएगा, लेकिन आपको मिनिमम पंद्रह से बीस दिन यहाँ पे वेट करना है, उसके बाद ही आपको बैंक जाना है। अब जैसे मान लीजिए आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर हो गया और पंद्रह से बीस दिन आपने वेट कर लिया और फिर भी आपके पास कोई भी एटीएम कार्ड नहीं आया, तब आपको यहाँ पे ब्रांच में जाना है और बताना है कि मेरा एटीएम कार्ड यहाँ पे एक्सपायर हो गया है, लेकिन अभी तक कोई भी नया एटीएम कार्ड नहीं मिला। तो यहाँ पे बैंक आपसे बस एक फॉर्म देगा, उस फॉर्म को फिल करना है। जैसे ही फिल करेंगे दस से पंद्रह दिनों में आपके पास नया एटीएम कार्ड आ जाएगा।
बट 90% चांस ये है कि अगर आप अपने अकाउंट को मेंटेन रखते हैं, हमेशा यूज करते हैं, तो आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर होने से पहले ही आपके घर पे आ जाएगा। तो यही था इस वीडियो में, मैंने सारा डिटेल आपको बता दिया। फिर भी अगर थोड़ा सा भी कुछ डाउट रह जाता है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों वीडियोस के कमेंट में एक और सवाल आया था कि जैसे मान लीजिए मेरा पुराना कार्ड है जो कि एक्सपायर हो चुका है और ये मेरे पास नया एटीएम कार्ड है, तो क्या इसमें मुझे नया पिन जनरेट करना पड़ेगा, यानी नया पिन बनाना पड़ेगा, या फिर पुराने वाले से ही काम चलेगा? तो इस पे मैंने वीडियो पहले ही बना दिया है, प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.